वर्ष 2024 में दो चंद्र ग्रहण और दो सूर्य ग्रहण होंगे। चार ग्रहणों की वजह से प्राकृतिक आपदाओं का समय से ज्यादा प्रकोप देखने को मिलेगा। इसमें भूकंप, बाढ़, सुनामी, विमान दुर्घटनाएं इत्यादि के संकेत मिल रहे हैं। प्राकृतिक आपदा में जनहानि कम ही होने की संभावना है। फिल्म और राजनीति से दुखद समाचार, व्यापार में तेजी आएगी, बीमारियों में कमी आएगी, रोजगार के अवसर बढ़ेंगे, आय में इजाफा होगा और वायुयान दुर्घटना होने की संभावना है। ज्योतिष के अनुसार साल में चार ग्रहणों के प्रभाव से पूरे विश्व में राजनीतिक अस्थिरता यानी राजनीतिक माहौल उच्च होगा। राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप ज्यादा होंगे, सत्ता संगठन में बदलाव होंगे, पूरे विश्व में सीमा पर तनाव शुरू हो जाएगा। आंदोलन, हिंसा, धरना प्रदर्शन, हड़ताल, बैंक घोटाला, उपद्रव और आगजनी की स्थितियां बन सकती हैं। 8 अप्रैल को पहला सूर्य ग्रहण। वर्ष 2024 में पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल को लगेगा। यह भारत में नहीं दिखेगा, इसलिए इसका धार्मिक महत्व भी नहीं होगा। यह सूर्य ग्रहण उत्तरी दक्षिणी अमेरिका में ही दिखाई देगा। सूर्य ग्रहण रात्रि नौ बजकर बारह मिनट से मध्य रात्रि एक बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। 2 अक्टूबर को दूसरा सूर्य ग्रहण। वर्ष 2024 का दूसरा सूर्य ग्रहण 2 अक्टूबर को होगा। यह भी भारत में दिखाई नहीं देगा। इस सूर्य ग्रहण का ज्यादातर पथ प्रशांत में होगा। दक्षिण अफ्रीका के चिली और अर्जेंटीना में यह एकदम साफ दिखेगा। सूर्य ग्रहण रात्रि नौ बजकर तेरह मिनट से मध्य रात्रि तीन बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 25 मार्च को पहला चंद्र ग्रहण। नए साल का पहला चंद्र ग्रहण 25 मार्च को लगेगा। यह ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण होगा और इसका भी सूतक काल मान्य नहीं होगा। यूरोप, उत्तर पूर्व एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, उत्तर और दक्षिण अमेरिका में दिखाई देगा। चंद्र ग्रहण सुबह दस बजकर तेईस मिनट से दोपहर तीन बजकर दो मिनट तक है। 18 सितंबर को आखिरी चंद्र ग्रहण। साल 2024 का आखिरी चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को होगा। यह आंशिक चंद्र ग्रहण भारत में नहीं दिखेगा। यूरोप, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत, अटलांटिक, हिंद महासागर, आर्कटिक और अंटार्कटिका में यह दिखेगा। चंद्र ग्रहण प्रातः छह बजकर बारह मिनट से दस बजकर सत्रह मिनट तक है।